आप सभी स्टूडेंट्स का learnit में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे टॉपिक 2 Olympic movements का, जो कि यूनिट 2 है physical education क्लास 11th के अंदर। टॉपिक 2 का पहला टॉपिक आता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, जिसे हम बोलते हैं IOC। International Olympic committee Olympic games को ऑर्गेनाइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में बेस्ड है और ये 23 जून 1894 को पियरे बारन डी कोबर्टिन के द्वारा स्थापित किया गया था। इसके पहले प्रेसिडेंट थे डेमित्रस विकैलिस। हर एक कंट्री का एक रिप्रेजेंटेटिव इसको रिप्रेजेंट करता है और बेसिकली 5 एग्जीक्यूटिव मेंबर्स इस कमेटी में डिसाइड करते हैं कि कौन सी प्लेस और कौन से समय पर ओलंपिक गेम्स किया जाएगा। इस कमेटी में 105 एक्टिव मेंबर्स हैं और 32 ऑनरी मेंबर्स भी प्रेजेंट हैं। अब बात करते हैं थोड़े डिटेल के अंदर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के बारे में। तो इनके कुछ मेंबर्स हैं जो अलग अलग देशों से होते हैं। इनमें 15 मेंबर्स की एक टीम होती है जिसके अंदर एक प्रेसिडेंट, 4 वाइस प्रेसिडेंट और 10 एग्जीक्यूटिव बोर्ड के मेंबर्स होते हैं। प्रेसिडेंट की बात करें तो उनको नियुक्ति मिलती है बोर्ड ऑफ मेंबर्स के द्वारा। इनका जो कार्यकाल होता है वो 8 साल का होता है और इनके कार्यकाल खत्म होने के बाद इसे 4 साल के लिए एक बार और एक्सटेंड किया जा सकता है। दूसरी बात करते हैं वाइस प्रेसिडेंट के बारे में। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अंदर 4 वाइस प्रेसिडेंट होते हैं जो भी member of international Olympic committee के द्वारा सिलेक्ट किया जाता है। इनका भी जो समय होता है वो 4 साल का होता है। इनकी एक्सपायरी के बाद इनको वापस से चूज किया जा सकता है अगर मेंबर चाहे तो। लास्ट पॉइंट आता है एग्जीक्यूटिव बोर्ड मेंबर के बारे में। बेसिकली ये हर एक कंट्री से अलग अलग सीक्रेट बैलेट के थ्रू, मतलब चुनाव प्रक्रिया के थ्रू इनको सिलेक्ट किया जाता है और ये एग्जीक्यूटिव बोर्ड ऑफ मेंबर्स ही Olympics का एडमिनिस्ट्रेशन और उसके जितने भी अफेयर्स हैं उसके बारे में पता रखते हैं। तो अब बात करते हैं आईओसी के फंक्शंस क्या है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के फंक्शंस क्या है। पहला, जगह और वेन्यू डिसाइड करना कि कहां पर कौन सा प्रोग्राम होगा। सेकंड, नए मेंबर्स को स्पोर्ट्स प्रोग्राम को अच्छी तरीके से चलाने के लिए और कौन सी सिटी में प्रोग्राम होगा या Olympics का ये कौन सा गेम्स कौन सी सिटी में होगा उसको सिलेक्ट करने का काम भी आईओसी के पास होता है। यही प्रमोट करता है स्पोर्ट्स ऑफ गेम्स को डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे। डोपिंग के लिए मतलब ड्रग टेस्ट के लिए भी वो फाइट करता है कि कोई इलीगल ड्रग्स यूज़ ना करे, किसी भी इंपॉर्टेंट या बोलते हैं कि एडवांटेज लेने के लिए। रूल्स एंड रेगुलेशन को आसानी से कंडक्ट करने के लिए नए रूल्स भी बनाते हैं और रेगुलेशंस भी बनाते हैं। एनकरेज करते हैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस को सोशल लेवल पे भी और इकोनॉमिकल लेवल पे भी।
प्रमोट करते हैं ये स्पोर्ट्स के एथिक्स को और जो यूथ है उनको एजुकेट करने के लिए कि physical education की इंपॉर्टेंस कितनी है। बहुत सारे कल्चर्स और एजुकेशंस को अगर कंबाइन किया जाए स्पोर्ट्स के अंदर तो ये भी एक अच्छा मोटिवेशन बन सकता है। ये भी कौन बढ़ाता है? आईओसी। पॉलिटिकल और कमर्शियल अब्यूज़ ना हो स्पोर्ट्स और एथलीट का, इसका भी ध्यान कौन रखता है? आईओसी। विमेंस का प्रमोशन और उनको एनकरेज करना किसी भी स्पोर्ट्स लेवल के अंदर, ये भी काम होता है आईओसी का। किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, इसका भी ध्यान आईओसी रखता है। मोटिवेट करता है स्पोर्ट्स को डेवलप करने के लिए और हमेशा स्ट्रेंथन करता है, ताकत बढ़ाता है यूनिटी की और हमेशा प्रोटेक्ट करता है इंडिपेंडेंस Olympic movement का। अब हम बात करते हैं Indian Olympic Association के लिए, जिसका शॉर्ट फॉर्म है IOA। इसे फॉर्म किया था 1927 में मिस्टर दारोबजी टाटा द्वारा, जो कि इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। डॉक्टर DB न्योरन इसके सेक्रेटरी थे और GD Sondhi इसके असिस्टेंट सेक्रेटरी थे। IOA को अफिलिएशन मिला हुआ है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की तरफ से। इसके इलेक्शन हर 4 साल में होते हैं जनरल असेंबली के इलेक्शन में, और इसके काउंसिल मेंबर्स को डिसाइड किया जाता है। इसके मेंबर्स के अंदर एक प्रेसिडेंट, 9 वाइस प्रेसिडेंट हैं, 6 सेक्रेटरी जनरल्स हैं, एक ट्रेजरर है और 12 रिप्रेजेंटेटिव एग्जीक्यूटिव मेंबर्स हैं। IOA participation Olympics के अंदर इंश्योर करता है और इसके अलावा वो एशियन गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर भी प्लेयर्स को भेजने के लिए सपोर्ट करता है। सारे के सारे स्पोर्ट्स फेडरेशन हेल्प करते हैं Indian Olympic Association को। अब हम बात करेंगे ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं Indian Olympic Association के। पहला यह है कि डेवलपमेंट और प्रमोशन करना Olympic movement का, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी या Indian Olympic Association द्वारा दिए गए सबको एनफोर्स करना या लागू करना। नेक्स्ट, ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन करना किसी भी चीज़ का, किसी भी ओलंपिक इवेंट का। प्रमोट करना और एनकरेज करना फिजिकल, मोरल और कल्चरल एजुकेशंस यंग पीपल के लिए। एडमिट करना membership of State Olympic Association and National Sports Federation, जिसके लिए एनुअल रिपोर्ट्स जो सबमिट करनी होती है या ऑडिट स्टेटमेंट जो सबमिट करने पड़ते हैं अकाउंट्स के, उनको IOA तक पहुंचाने का काम भी कौन करता है? इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन करता है। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और इनसे रिलेटेड मटेरियल को भी कौन देखता है? Indian Olympic Association ही। अगर हम और बात करते हैं तो इसके कुछ और पॉइंट्स, जैसे कि पहला, यहाँ पर national sports federation financial management, transport करना, मेंटेनेंस और सारी टीमों का वेलफेयर देखता है, जो भी टीम आगे जाके IOC में पार्टिसिपेट करती है फ्रॉम इंडिया। सेकंड, सजेस्ट करती है ये नेम्स कि कौन व्यक्ति, कौन सा पार्टिसिपेंट्स आपके ओलंपिक गेम्स में जा सकते हैं।
ये डिसिप्लिनरी एक्शंस भी लेती है बहुत सारे फेडरेशंस के मिसबिहेव के लिए या अनडिज़ायरेबल एक्टिविटी जो कि कंट्री के लिए डिस्क्रेडिट लाएगी उसके खिलाफ। ये कोऑपरेशन में रहती है नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन और एसोसिएशन IOA के, जो कंट्रोल करता है सिलेक्शन, ट्रेनिंग को और कोचिंग को, जो आगे जाके इंडियन टीम को रिप्रेजेंट करेगी। ये बहुत सारे राइट्स को भी एनफोर्स करता है, जिसके कारण ओलंपिक फ्लैग्स का कहाँ यूज़ करना है और इसका कहाँ इस्तेमाल होगा उसका भी ध्यान कौन रखता है, यही कमेटी रखती है। ये नेशनल और इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स को ऑर्गेनाइज भी करता है, डिस्क्रिमिनेशन से बचाता है, जैसे कि कास्ट, रिलीजन, कलर और एरिया के भेदभाव से। लास्ट बात करते हैं, कोड ऑफ कंडक्ट को हमेशा रखता है, मतलब वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के साथ में काम करते हुए चलता है और डोपिंग नहीं होने देता है। अब हम इस चैप्टर के आखिरी पॉइंट पे हैं जिसका है नाम functions of Indian Olympic Association. पहला यह है कि ये करता क्या है, ये Olympic movement को प्रमोट करता है। सेकंड, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल्स ऑफ गेम्स को ऑर्गेनाइज कराता है। थर्ड, ये सपोर्ट करता है और नाम देता है बहुत सारे प्लेयर्स के लिए जो आगे जाके इंटरनेशनल लेवल पे पार्टिसिपेट करेंगे। सिंक्रोनाइज करता है, मतलब तालमेल बिठाता है फेडरेशंस और इंटरनेशनल इंडियन गवर्नमेंट के बीच में। आगे जाके ये हेल्दी रिलेशनशिप रखता है बहुत सारे फेडरेशंस, एसोसिएशन, नेशनल फेडरेशन और ओलंपिक एसोसिएशन के बीच में।
That's it for today's video. I hope you have understood the topics very well. But for more understanding, I urge all of you to repeat this video again for clearer understanding. If you like the video and its content, give it a thumbs up and don't forget to comment your name in the comment section. If you are unable to understand or is struggling in any of the topic, please write the topic in the comment section. I'll surely try to get to you soon. So for more of such videos, stay tuned to the channel, stay safe, stay healthy, and don't forget to learn it.